नमस्कार आपका स्वागत है। दोस्तों, स्नान करने को हम साधारन सा कार्य समझते हैं। इसी कारण से लोग किसी भी समय पर स्नान कर लेते हैं। अथवा कुछ लोग कभी-कभी स्नान करना भी भूल जाते हैं। वे लोग स्नान को अधिक महत्व नहीं देते हैं। लेकिन दो विटक शरीर शुद्ध नहीं होता है, हमें किसी भी प्रकार के कार्य को आरंभ नहीं करना चाहिए, अन्यथा उन कारियों में विग्ण निर्मान होने लगते हैं, शास्त्रों में सनान करने के सबंध में बहुत ही महत्वपूर्ण नियम बताए गए हैं, यदि सनान करने की सह स्नान करते समय मंत्र बोलने से साक्षात मा गंगा उस स्नान के जल में प्रकट हो जाती है और उस व्यक्ति का जीवन धन्य हो जाता है। श्री कृष्ण ने बताए हैं इसी लिए प्रत्येक मनुष्य को इस विधि का पालन करते हुए नित्य स्नान करना चाहिए। यदि आप इस विधि का पालन करके स्नान करेंगे तो निश्चित ही आपकी दरिद्रता का नाश हो जाएगा और आपको सुख समृध्धि की कारे में बताया गया है जिस दिन बाल धोना बहुत ही अशुभ माना जाता है। और चमतकारी उर्जा व्याप्त होती है। ये समय देवताओं का समय होता है। लेकिन सुबह आठ बजे के बाद स्नान करना हमारे शास्त्रों में उचित माना नहीं गया है। इस समय वातावरण में व्याप्त दैविय शक्ती बहुत कम हो जाती है। इसलिए मनुष्य में उत्साह और उर्जा की भी कमी दिखाई देती है। जिससे वह दिन भर आलस का अनुभव करता है। पूरे दिन शरीर में सुस्ती सी रहती है और किसी भी काम में मन नहीं लगता है। उचित होगा परंतु त्योहार के दिन बाल नहीं धोना चाहिए। जियोतिश शास्त्र की द्रिष्टी से अगर हम देखते हैं तो अमावस्या, एकादशी और पूर्णिमा तिथी के दिन चंद्र या तो उच्च की स्थिती में होता है या नीच स्थिती में होता है। ऐसी सोमवार के दिन सुहागन स्त्रियां अपने बाल धो सकती हैं। अगर सोमवार के दिन सुहागन स्त्रियां वरत रखती हैं तो बाल नहीं धोने चाहिए। इसके अतिरिक्त यदि सुहागन स्त्रियों के बच्चों का जन्म सोमवार के दिन ही हुआ होगा तो उस दिन में सु अपने बाल को ना धुए। इससे आपके बच्चे पर बुरा असर पड़ सकता है, उसका स्वास्थ्य बिगड सकता है। यदि आपके बच्चे का जन्म सूमवार को नहीं हुआ है, तो आप बिल्कुल अपने बाल सूमवार को धो सकते हैं, और बहतर परिणाम के लिए आप पलाश फुल के पत्ते को पानी में मिलाकर उसी जल से अपने बाल धोए। इससे आपके घर में शांती बनी रहेगी और आपका स्वास्थ्य अच्छा रहेगा। मंगलवार के दिन सुहागन स्त्री को बाल नहीं धोना चाहिए। उस दिन बाल धोने से आपको आर्थिक परिशानियों का सामना करना पड़ सकता है। साथ ही वैवाहिक जीवन में बाधाएं उत्पन्न होती हैं। इसी कारण मंगलवार को बाल धोना पड़े तो उसके दोश को बाल नहीं धोने चाहिए। क्योंकि उस दिन बाल धोने का दोश स्त्रीयों के छोटे भाई को लगता है। इस से बचने के लिए आप वरुण देव या फिर बुधवार के स्वामी श्री गनेश की आराधना कर सकते हैं। गुरुवार के दिन सुहागिन स्त्रीयां ही नह अपने बाल नहीं धोना चाहिए। उस दिन घर में पोचा भी नहीं लगाया जाता। ऐसी मान्यता है कि गुरुवार को बाल धोने से आपके घर में दरिद्रता आती है। यदि सुहागिन औरतें गुरुवार के दिन अपने बाल धोती हैं तो उनके पती की उम्र कम हो सकती है। इसलिए प्रयास करें कि गुरुवार के दिन अपने बाल बिलकुल भी ना धोये। किसी कारण वश अगर बाल धोना पड़े तो उसके दोश से बचने के लिए आपको थोड़ी सी हल्दी या बेसन को मिलाकर अपने बालों में लगाना चाहिए और फिर आप अपने बा धो सकती है। लेकिन जिन स्तियों को पुत्र की कामना हो या जिनके पुत्र हो, वे शुखरवार के दिन अपने बाल ना धोये। शुकरवार के दिन अगर अनिवार्य कारणों से बाल धोना पड़े तो उसके लिए आपको बालों में थोड़ा दही लगाना चाहिए और फि लोग शनिदेव के क्रोध से डरते हैं। इसलिए शनिदेव के दोश से बचने के लिए आप अपने बालों में दूध लगाएं और फिर धोएं। सुहागन स्त्रियां जिस मांग में सिंदूर भरती है उसे गंगा स्थल भी कहते हैं। इसलिए इसे पवित्रता और सौभाग्य की निशानी मानी गई है। सुहागन स्त्रियों को अपने मांग में सिंदूर लगाकर ही पूजा करनी चाहिए। लेकिन पुरुष को हर दिन धारणा है कि शनिवार, मंगलवार और गुरुवार के दिन ग्रह नक्षत्रों की दशाएं तथा अनंत ब्रम्हांड में से आने वाली अनेक सूक्ष्म किरणे मानविय मस्तिश्क पर अत्यंत समवेधन शील प्रभाव डालती हैं। कार्यमाना गया है। तो दोस्तों इस प्रकार से शास्त्रों में सनान करने और बाल धोने के संबंध में महत्वपूर्ण नियम बताए गए हैं। उम्मीद है आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी। विडियो को लाइक जरूर करे और कमेंट में जैश्री कृष्ण और जै मा लक्ष्मी जरूर लिखे। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करे। आप सभी का धन्यवाद।